Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं आप लोगों के लिए हमेशा ऐसी वीडियोस लेकर आती रहती हूँ, खास करके himachal pradesh और उत्तराखंड की इस कोविड के टाइम पर, जहाँ पर हम डिस्कस करते हैं GUIDELINES के बारे में, चाहे वो नॉर्मल उत्तराखंड की एंट्री की GUIDELINES थी, चाहे महाकुंभ की GUIDELINES थी, या कोई भी आपकी अनलॉक लॉकडाउन की प्रक्रिया के टाइम GUIDELINES थी, हर एक GUIDELINES पे मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। तो आज भी कुछ इसी तरीके की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं। spiti valley, spiti valley की सैर आप कब कर सकते हैं, कब से ओपन होगा इस 2021 में और क्या नियम है, आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं आपको देने वाली हूं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि अगर आपको घूमने फिरने का शौक है तो SOP और GUIDELINE सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलती है। जब बेल आइकन को प्रेस करें तो ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिएगा, ताकि जैसे कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर की इस बात की शुरू करते हैं spiti valley की SOP देख लेते हैं, क्या कुछ नियम है, क्या कैसे आप सैर कर सकते हैं और कब से ये खुलने वाला है। ये आप देख सकते हैं notice, Spiti tourism society already notice जारी कर चुकी है 31 जनवरी को। इसमें सारी की सारी GUIDELINES हैं, हेल्पलाइन नंबर भी हैं और उन्होंने पूरी SOP दी है कि रीओपन हो रहा है 17 फरवरी से। ये आपको क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा, तो अब हम इसको एक एक करके पॉइंट्स यहाँ पर देख लेते हैं। तो 17 फरवरी से आप अगर स्पीति घाटी की सैर करना चाहते हैं तो 17 फरवरी से ओपन हो रही है, यानी कि आपकी ट्यूसडे के दिन पर्यटक इसमें स्पीति घाटी की सैर को कर सकते हैं। तो देवों की भूमि कहा जाता है उत्तराखंड को, और अगर आप पर्यटक हैं तो लंबे समय के बाद 17 फरवरी से स्पीति घाटी को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। ये स्पीति tourist टूरिज्म सोसाइटी के तरफ से भी जारी किया गया है ये बयान, और उसमें कहा गया है कि पंचायत, ट्रैवल एजेंट्स, महिला मंडल्स और होटल के ओनर और सामाजिक नेताओं ने संयुक्त रूप से पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए स्पीति घाटी को खोलने का निर्णय लिया है। स्पीति टूरिज्म सोसाइटी की तरफ से पिछले एक साल से घाटी पर्यटकों के बिना सूना था, तो अब 17 फरवरी को यह ओपन हो जाने जा रहा है। और कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या में कमी और सरकार द्वारा टीकाकरण अभियान शुरू करने के बाद ही घाटी को एक बार फिर से पर्यटकों के स्वागत के लिए तैयार किया गया है। तो कोरोना वायरस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए कुछ GUIDELINES भी तैयार की गई हैं, जिनका आपको फॉलो करना है अगर आप स्पीति घाटी आ रहे हैं तो।
पर्यटकों का किब्बर और किब्बर वाइल्ड लाइफ हैबिटेट में प्रवेश की अनुमति नहीं होगी। तो जो किब्बर वाइल्ड लाइफ हैबिटेट है वहाँ पर आप नहीं जा सकते, वहाँ पर एंट्री अभी रेस्ट्रिक्टेड है। गाँव वालों ने कोरोना काल में पर्यटकों को गाँव में आने और ठहरने की अनुमति नहीं दी है, तो आप गाँव के अंदर ठहर नहीं सकते हैं, बाहर जो आपको अरेंजमेंट मिलेगा आप वहाँ पर ठहर सकते हैं। घाटी में आने वाली सभी पर्यटकों को R A T, R T P C R यानी कि आपको R T P C R test करवाना अनिवार्य है। यह टेस्ट अधिकृत लैब अथवा हॉस्पिटल की वैध मानी जाएगी। किसी भी जो ऑथराइज्ड लैब हो या किसी हॉस्पिटल से अगर आप करवाते हैं तो वही वैलिड मानी जाएगी। और यह जिम्मेदारी टूर ऑपरेटर्स की भी होगी। अगर आप किसी टूर ऑपरेटर्स के थ्रू भी जा रहे हैं तो उनकी जिम्मेदारी है कि आरटीपीसीआर या आरएटी टेस्ट वाले पर्यटकों को ही घाटी पर लाया जाए। घाटी पहुँचने से बहत्तर से छियानवे घंटे पहले, यानी कि आपकी तीन से चार दिन पहले के ही अगर टेस्ट होगा तो वही मान्य होगा, उससे ज्यादा देर का है तो वो नहीं चलेगा। स्पीति घाटी में आने वाले अकेले पर्यटक, चालक के साथ आने वाले पर्यटकों को सरकारी अस्पताल में रैपिड टेस्ट के लिए रिपोर्ट करना पड़ेगा। अगर आप अकेले पर्यटक आ रहे हैं, चालक के साथ आ रहे हैं, तो आप सरकारी अस्पताल में आपको रैपिड टेस्ट के लिए रिपोर्ट करना पड़ेगा। होटल्स और घर पर ठहरने देने वाले लोगों को यह सुनिश्चित करना होगा कि पर्यटक पूरी तरीके से स्वस्थ है, पर्यटक में फ्लू आदि के कोई लक्षण नहीं पाए गए हैं, इसके बाद ही प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। तो जो भी home स्टे या होटल हैं उनकी जिम्मेदारी होगी कि जो पर्यटक है, यानी कि जब आप जा रहे हैं तो आप में कोई भी फ्लू के लक्षण नहीं होने चाहिए, कोविड के सिम्टम्स नहीं होने चाहिए, उसके बाद ही आपको होटल या home स्टे में एंट्री दी जाएगी। किसी भी कीमत पर सामाजिक दूरी का हर समय पालन करना होगा। तो सोशल डिस्टेंसिंग मैंडेटरी है, सोशल डिस्टेंसिंग का आपको पालन करना होगा। आपको पर्यटकों को ठहरने वाले स्थान से बाहर निकलने पर मास्क पहनना अनिवार्य है। आप जब भी बाहर घूमने जाएँगे तो वहाँ पर मास्क का पहनना अनिवार्य है, तो मास्क जरूर पहन कर जाना है। पर्यटकों को खुद की और स्थानीय लोगों की सेहत और सुरक्षा का भी ख्याल रखना है, यानी कि आप सैनिटाइजर, आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे और मास्क पहन कर रहेंगे ताकि आप अपने साथ-साथ जो आपके स्थानीय लोग हैं या आपके आसपास के लोग हैं उनकी सेहत और सुरक्षा का ख्याल आपको रखना है। तो ये हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं कि ये कुछ नियम हैं जो कि बताए गए हैं स्पीति की ट्रस्ट की तरफ से। तो ये सारे रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक thank you so much, bye bye, take care.